हेलो स्टुरेंट गुड मॉनिंग तो आज जो हम टॉपिक लाएं है वह रेडियो एक्टिव चेक्टर का चौथा टॉपिक है फोर्थ टॉपिक है और इस टॉपिक में हम अल्पा बीटा गामा तीनों के जो खेरेक्टर्स है उनके बीच हो यह प्रॉपर्टी है उनके बीच इसमें हम इस बूसरे क्या करेंगे कंप्रीजन करेंगे इस बूसरे के साथ तो टॉपिक स्टार्ट करने से तहले आप मैल चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें और मेरा होसला बढ़ाएं तो चलिए अग्जा करते हैं कंप्रीजन आप प्रॉपर्टी आफ अल्फ क्या करेंगे तो कौन कौल सिह प्रॉपर्टी हचल करेंगे पहले हम देख लेते हैं सबसे पहले हम नीचर का कंपियर करेंगे थtså का कंप्रीजन करेंगे फिर आई-म्रेज़िशन पावर करेंगे फिर एलेक्ट्रिक और मैंनेटिक फिल्ड में इसके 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 सबसे पहले हम क्या करेंगे नेचर के कौन किस नेचर का है तो इससे पहले वारी वीडियो में हमने आपको पताया था कि alpha जो होती है positive rays होती है ङॉगाल्फा को इस symbol से भी represent करते हो और alpha 2he4 भी लिखते है रहते हैं तो यहां से हम देखते हैं कि अलफा का जो मास है वो फोर यूनिट है यह फोर एम्यू है यह फोर यू है ठीक है अब हम बीटा को माइनस वन नॉट से रिप्रिजेंट करते हैं यह माइनस वन इनॉट से रिप्रिजेंट करते हैं यह लेटिव रेज है और इसका मास 0.0005486 AMU या U Unified Mass है अब हम गामा पे चलते हैं गामा रेस पहले भी बता चुके हैं और फिर से आज हम देख लेते हैं क्योंकि हम कंपेर कर रहे हैं तो गामा रेस इलेक्ट्रो मैंनेटिक रेस हैं यह गामा इस तरह से रेप्रेजेंट पढ़ते हैं इसका ल्यामडा वण इंगे स्ट्रोंक के About होता है अब अगली अगला जो प्रापरटी ले रहे हैं वो ले रहे हैं वेलोसिटी तो αफ़ा रेस की जो वेलासिटी होती है यो लाइट की वेलासिटी की 1 if again time of light velocity जो लाइट वेलासिटी है और यह लगभग जो निकल के आती है 2 x 10 to the power 9 cm per second होती है ठीक है बीटा रेस के अगर हम विलोसिटी की बाद करते है कि कितनी तेज यह चलती है कितनी स्पीड से चलती है तो यह लंभग लाइट की विलोसिटी के बराबर इसकी स्पीड या विलोसिटी होती है और यह होती है 2.79 10 to the power 10 cm per second अब हम गामा की बाद करत है तो गामा की विलोसिटी लाइट की विलोसिटी के बराबर होती है वह होती है 3 x 10 to the power 10 cm per second इस तरह से हम देखते हैं अगर तीनों ने तो सबसे जाड़ा विलोसिटी गामा की उसके बाद बीटा की और सबसे कम विलोसिटी होती है अलफा की क्यूंकि अलफा सबसे हैवियर गामा बिलकुल ही लाइट पार्टिकल से बना हुआ है अब तीसरा के चीजों को पैंट्रेट करती है तो कितनी मोटी चीज को यह पैंट्रेट कर सकती है तो अगर हम 0.00 2 cm फिक अलमियुन सीट लेते हैं तो यह अलफा रेच विसके आपट पार चलिए है लेकिन अगर हम बीटा रेज की बात करते हैं तो यह 0.2 cm थिक अलुमिनियुन सीट को पार करके जा सकती है और गामा की बात करते हैं तो इसलिए जादा मोटी चीज को पार कर लेगी तो इस तरह से 100 cm थिक अलुमिनियुन सीट को प्रॉस कर जाती है एक पार से दूसरी तरफ निकल जाती है तो इस तरह से पेंटरीटिंग पावर भी सभसे जाधा कि इसका गामा का वीटा दे अलफा सभसे कंपेंटरेट कर बाते हैं धी मती पेंटरेटिंगे पावर भी कम लोता है अब हो देखेंगे ऐनाइजेशुन पावर आइनाइज काश्य करती है तो जब हम अलफा को गैस के अंदर डालते हैं तो यह 100 time more than βीटा and 10,000 time more than गामा इसका जो आनाइजेशन पावर है means अगर बीटा एक एक गैस के उसको एकम को आनाइज करती है तो अलफा 100 आटम को आनाइज करेगी ठीक है अगर गामा एक पार्टिकल को आनाइज करती है तो अलफा उसी गैस के 10,000 पार्टिकल को आनाइजिट करेगी तो इस तरह से हम देखते हैं आनाइजेशन पावर सबसे जादा होता है स्पीड कम है चाहिए जादा होगा जादा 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 बात करते हैं तो गामा एक को करती है तो बीटा किसे करेंगी 100 आइंस बनाएगी बनाएगी इसके पार्टिकल्स को 100 ताइंस जादा आइनाइज करेंगी अब इन ही दोनों का रेशियो लेके हम गामा का देखते हैं वन बाई 10,000 मोर देन अलफा एन बाई 100 देन बीटा ठीक है उसका वन बाई 10,000 एन बाई 100 ताइम कम करती है गामा तो इस तरह हम देखते हैं कि वेलासिटी अधिक होने पर आइनाइजेशन बावत बहुत जादा घ और पर इसका बाई यहांपर आएगे हैं दिफलेक्ट और बादनेगेटिव लेट क्योंकि एक पॉसिटिव रेज है तो निगेटिव की तरफ होगी कि इस पहले इस तरफ बीटा की बात करते हैं तो यह पॉसिटिव की तरफ जाएंगा तो डिफलेक्ट तूल बीटा के बाद आरुफा और गामा तो बिल्कुल होती ही नहीं है तो इसमें क्या है नो एक है क्योंकि न्यूट्रल है और न्यूट्रल पर चार्ज ना होने के वाज़े से ना ये पॉजिटिव की तरफ जाएगी तो ये सीधे निकल जाएगी पंप क्या है पॉजम प्थाट पर पहले ही जो हम ने इसके नेशर के बारें पढ़ा था जितनील फिल्कृम्रीजणी क्या डाले कर देतीjak तो वो तीनों में आयेगा photographic plate turn black photographic plate turn black photographic turn black मतलब तीनों ही photographic plate plate को black कर देंगी no doubt 7th point देते हैं effect on barium platinum, cyanide and zinc sulfide इस पर क्या करेंगी यह produce fluorescence मतलब एक अलब तरे की चमाक उत्पन करेंगी इन दोनों पर जब alpha, beta और gamma rays अलग-अलग तरह से जाली जाएंगी तो तीनों का इपक टेक जैसा दिखेगा तीनों ही fluorescence phenomena को शो कराएंगी इस तरह से यह हम यहां पर compare कर लिये हैं किस की velocity जादा है किसका nature कैसा है कोन कितना penetrate करेंगा और magnetic field में कौन कितना deflect होगा किस plate की तरफ जाएगा और photographic plate पे इनका पड़ेगा और फाइनली fluorescence किनकी चीजों से यह कराएंगे इस तरह से आज का topic यह खतम होता है हमें उमीद है कि आपको यह topic अच्छा लगा होगा आप मारे चैनल को देखते रहें like करें share करें subscribe करें thanks for watching